नमस्कार। StorywithNeety में आप सबका स्वागत है। तो आज की कहानी जो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ, उसका नाम है EK RAAT KA PATI। तो आइए सुनते हैं इस कहानी को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। तो कविता अपने नाम की तरह ही बहुत सुंदर थी, पर भीतर से शक्ल सूरत से तो वो किसी को भी सुंदर नहीं लगती, पर मन मन तो इतना सुंदर कि जो भी उसे एक बार मिल लेता उसका हो जाता। कहते हैं ना कि समाज में कोई भी मन की सुंदरता को नहीं देखता, इसीलिए कविता के काले रंग के चलते लोग उसे काला टीका कहकर भी पुकारा करते थे। उसकी कई सहेलियाँ अपना रोब जमाने के लिए ये तक कहती कि अरे हमने तो इसे नजर पट्टू के लिए रखा है। बाहर तो बाहर, घर में भी उसकी माँ के अलावा उससे कोई प्यार नहीं करता। इतनी बदसूरत होने के बावजूद उसकी माँ रोज उसकी नजर उतारा करती थी। कविता की बहन ललिता को माँ माँ का उस पर प्यार लुटाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। ललिता को हमेशा से यही लगता कि माँ कविता को ज्यादा प्यार करती है, पर वास्तव में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। माँ कविता को ज्यादा लाड इसलिए लड़ाती क्योंकि माँ को पता था कि कोई और कविता को देखना तक पसंद नहीं करता, प्यार करना तो दूर की बात है। कविता पढ़ाई के साथ साथ घर के बाकी कामों में भी बहुत तेज थी। खैर, वक्त बीतते कहाँ देर लगती है। कविता और ललिता की उम्र भी अब शादी योग्य हो गई थी। माँ ने पहले कविता की शादी तय करने का फैसला किया, क्योंकि कविता उम्र में भी ललिता से बड़ी थी। लेकिन उस दिन जब लड़के वाले कविता को देखने आए तो लोगों ने कविता को नहीं बल्कि ललिता को अपने घर की बहू बनाने का फैसला किया और कुछ ही दिन के बाद ललिता की शादी भी हो गई। और इस वजह से पहली बार कविता को एहसास हुआ कि वो कितनी बदसूरत है। खैर, माँ के समझाने से कविता ने एक बार फिर से खुद को संभाला। इधर माँ ने एक बार फिर कविता की शादी की योजना बनाई और कविता को समझाया कि कुछ भी हो जाए, शादी से पहले उसे किसी भी हालत में लड़के के सामने नहीं आना है। पर कविता ने इस बात पर ऐतराज जताते हुए कहा कि नहीं माँ, किसी को धोखे में रखकर मैं कैसे खुश रह सकती हूँ। इससे अच्छा मैं अपनी पूरी उम्र तेरी सेवा में बिता दूँ, तेरी सेवा करके बिता दूँ।
पर माँ ने कविता को कसम देते हुए उसकी बात मानने के लिए राज़ी कर लिया। माँ ने कहा, तू देखना, अब तो मैं तेरा ब्याह किसी राजकुमार से ही करूँगी। कविता की माँ ने कविता के लिए एक राजकुमार जैसा लड़का ढूंढा और कोई ग्रह दोष बताकर लड़के को शादी तक लड़की का मुँह नहीं देखने की बात पर भी राज़ी कर लिया। और इस तरह कविता की शादी बहुत ही अच्छे घराने में हो गई। शादी हो जाने के बाद कविता की माँ मोहल्ले में मिठाइयाँ बांटती और कहती, देखो देखो मेरी कविता राजघराने में गई है। अरे सब मिठाइयाँ खाओ और आशीर्वाद दो कि आज के नौ महीने बाद मैं नानी बनूं। इधर कविता को शादी की रात ही मुसीबतों मुसीबतों का सामना करना पड़ा। जैसे ही उसके पति ने कविता का घूंघट उठाया, कविता का काला रंग देखते ही कविता का मज़ाक बनाते हुए कहा, तू मेरे लायक नहीं है। अरे मैं तुम्हें सिर्फ़ यहाँ नौकरानी के तौर पर ही रख सकता हूँ। रहना है तो रहो, वरना जा सकती हो। अगर तुम्हें यहाँ रहना है तो तुम्हें यहीं रहकर मेरे, मेरा और मेरे माता पिता का ध्यान रखना होगा। कविता इन बातों से खुद को संभाल न सकी। रोते रोते एक कोने में उसकी आँख कब लगी, उसे पता ही नहीं चला। अचानक उसको अपने पास हलचल महसूस हुई। उसने देखा कि जो पति उसके रंग रूप से भाग रहा था, अब वासना के वश हो उसे अपनी पत्नी का अधिकार देने की कोशिश कर रहा था। कविता को ऐसा अधिकार नहीं चाहिए था। कविता को एहसास था कि ये सब होना ही है, पर वो ये भी चाहती थी कि वो अपने पति को अपने प्यार और संयम से जीते। वो इस रिश्ते की नींव भी प्यार से रखना चाहती थी और इसी कोशिश में उसने खुद को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उस हैवान के आगे हार गई। अगले दिन सुबह बीती रात जो भी हुआ उसे भूलकर फिर से कविता को पति की ओर से ताने ही सुनने को मिले। कविता ने सब कुछ भुलाकर अपने वैवाहिक जीवन को खुशहाल बनाने की बहुत कोशिश की। वो इस कोशिश में लग गई। उसकी भले ही अपने पति से कुछ खास चाहे ना बनती हो, लेकिन सास ससुर की ओर से मिल रहे प्यार और सम्मान ने अभी तक कविता को इस घर में रहने का हौसला दे रखा था। लेकिन वो हौसला भी तब टूट गया जब कविता को पता चला कि उसका पति किसी और से प्यार करता है। और इस बात से, इस बात ने उसे अंदर से पूरी तरह तोड़ दिया। वो दौड़ती हुई अपने कमरे में चली गई। सामने लगे शीशे में अपने चेहरे को निहारते हुए सोचने लगी कि आखिर इससे मेरी, इसमें मेरी क्या गलती है? क्या कोई किसी को सिर्फ़ उसके रूप से ही प्रेम करता है? अगर किसी का रंग काला है तो उसे प्यार पाने का बिल्कुल भी हक नहीं है।
कुछ देर उस उदास बैठने के बाद कविता ने सोचा कि मैं अपने इस एक रात के पति के लिए क्यों अपना अस्तित्व मिटाऊं? मुझे अपना अस्तित्व खोजना ही होगा। अब मुझे इन सब बातों को नजरअंदाज करके अपने लक्ष्य को पाना ही होगा। और इस तरह उसने अपने हुनर को निखारने की ठानी। कविता ने अपनी पढ़ाई को एक बार फिर से शुरू करने का निर्णय लिया और घर के सभी लोग जब सो जाते तो वो रात रात भर जाकर पढ़ाई करती। और इसी तरह एक दिन अखबार में खबर आई कि कविता नाम की लड़की ने आईएएस की परीक्षा में ऑल इंडिया फ़र्स्ट रैंक पाया है। अब तो कविता के पाँव ज़मीन पर नहीं लग रहे थे। कविता के ससुराल में सिवाय उसके पति के बाकी बाकी सब खुश थे। कविता ने आईएएस की पोस्ट संभाल ली है। उसे अपना घर भी अलग ले लिया है और अब उसने अपने एक रात के, एक रात वाले पति को छोड़ दिया है। अपनी माँ और दो साल की बेटी के साथ उसी नए घर में रहती है। ये बेटी उसी एक रात की पत्नी अधिकार मिलने का परिणाम है। कविता अपनी बेटी को कभी उसके पिता का नाम नहीं बताती। जब भी उसकी लड़की अपने पिता का नाम पूछती है तो बस यही कहती है कि तुम्हारे पिता देश की सेवा में शहीद हो गए। ये झूठ इसलिए बोला करती है ताकि पिता की अच्छी छवि उसके जीवन की यात्रा को प्रेरित करे, क्योंकि कविता अपनी सांवली बेटी को नेवी अधिकारी के पद पर देखना चाहती है। समाप्त। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे स्पॉटिफाई पे, गूगल पे और अमेजॉन पे भी फॉलो करें। तो मिलते हैं नई कहानी में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।